सोला दिन से सिलक्यारा सुरंग में 41 महदूरों के फसने के बाद उनके परिवार जनों पर जैसे दुख का पहार तोट पड़ा है। उन परिवार जन के साथ पुरा देश सभी महदूरों के सुरक्षित बाहर आने का इंतजार कर रहा है। वहीं इस सुरंग में उत्रपरदेश के लखिमपूर खीरी के रहने वाले 22 साल के मंजीत भी फसे हैं मंजीत के पिता चौधरी भी अपने बेटे के सुरंग में फसे होने को लेकर काफी परिसान है मन्जित के पिता नहीं चाहते हैं अब उनका बेटा सुरंग में काम करें क्योंकि उनके पिता अपने तेज वर्स ये बेटे दीपु को पहले ही खोचुके है उन्होंने पता है कि उनका बेटा दीपु मुममे में पूल बनाने के काम में था जहां पर निर्मार समागरी गिरने से मिर्त हो गई ऐसे में जैसे जैसे रेस्क्यू आपरेशन में देरी हो रही है वैसे वैसे मदूरों के घरवालों की चिंता बढ़ती जा रही है चिंता खुद की है, बताते हैं सब भी, हाँ यहाँ आप तो बेटा रेस्क्यू होकर बाहर आएगा, आप फिर चाहेंगे कि वो टरनल में काम करें या इसी तरह के काम में रहें या यह पेशा बदल दे कुछ और कुछ और कॉछ और हम कहते हैं बदल कर अपने घर पर रहे हम भी जाएंगे जहां करना है हम जाएंगे घर पर रहे हम रहे हम किसानी का काम करेंगे मेरी वो टर कीजिए, हमसे दीक रहे बनाए रखे दूरी ना बनाए जो कि एक बेटा हम खो चुके हैं आपके जैसा हाँ भी बहुत दूर था बंबाई में इसपायर हुआ था वो बिरेज का काम पुलका कर रहा था और नीचे कुछ उठाने लगा उपर से बंडल जो उनके साथी थे घर के हमारे परवार के थे र चानी बेटा ग्टा है यह आपके बेटे की मा की भी एक्छा है वो यह कामकाज ना करें ग्षा है और फोरे घर की इस्चा ने की बहशा है कि माता की इचा हमारी भी चाहे इस जगें आ जाए तो सब कोई सौचता है निकिल होनी को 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 नकार सकता है कैसे उसका जीवन जो वैसा सूचेगा कि हम काम करना चाहते हैं, तो अगर उसकी इच्छा है, नहीं मान रहा है, तो अलग बाद है, अधरवाइज खेती पत्ती करें पसुपालं करें जीवन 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 जीवन, कोई अपना धंदा कर ले, दुकान कान चोटी मोटी आ कर ले, कैसे हो तो अप कब तक चलेंगे, 50 साल की उमर हो चुकी है, हम तो कुछ कर खा लिया है, निकिल बेटे कुछ कर खा लें